Hi friends, तो pasta बनाने के लिए मैंने लिए हैं सबसे पहले पाँच से छः टमाटर आप ले लें और इसका जो ऊपर का स्टेम वाला हिस्सा है उसे हटा के और इस तरीके से क्रॉस मार्क कर लें। फिर उबलते हुए पानी में आप इसको ब्लांच करेंगे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। ब्लांच यानी कि आप बॉईल करेंगे इसको दो से तीन मिनट के लिए और उसके बाद आप इसको ठंडे पानी में डाल दीजिए तो इसकी जो स्किन यानी कि इसका जो छिलका है वो बहुत आसानी से उतरने लग जाएगा। देखिए इस तरीके से आप इसको निकाल के और ठंडे पानी में रख लेंगे और ये देखिए कितने आसानी से ठंडा होने पर ये स्किन आसानी से उतर जाएगी इसके ऊपर से। बस आप इसकी स्किन उतार लीजिए और इन सभी टमाटरों को हमने ब्लेंडर जार में डाल के एकदम प्यूरी फॉर्म में इसको पीस लेना है। ये देखिए, तो मैंने ये सारे टमाटर अपने मिक्सर जार में डाल दिए हैं और बस इसकी एक अच्छी सी प्यूरी तैयार कर ली है। तो अब चलते हैं पैन में। मैंने थोड़े से ऑयल में बटर डाला है और इसके अंदर मैं अब डालूँगी थोड़ा सा मैदा। ध्यान रहे जितना हमने बटर डालना है उतना ही मैदा लेना है और उसके बाद इसको आप भूनें जब तक कि इसमें से मैदे के कच्चेपन की स्मेल जो है वो दूर ना हो जाए। बस जैसे ही आपको लगे कि इसमें 30 सेकंड 40 सेकंड में इसमें बबल्स आने लगे हैं, देखिए इस तरीके से, तो आप एकदम फ्रिज का ठंडा दूध यानी कि चिल्ड दूध जो है इसमें डालेंगे और साथ साथ करछी से चलाते जाएंगे। दोस्तों ये चलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो देखिए फिर जैसे ही बॉइलिंग आ जाए तो देखिए आप चलाते रहें। और ये मैंने दो चीज़ क्यूब्स को ग्रेट कर लिया है और मैं इसमें डाल रही हूँ। इस समय पर भी चलाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमने चीज़ डाला है वो मेल्ट होगा तो गुठलियाँ बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी सीजनिंग यानी कि नमक, थोड़े से चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब्स या ऑरिगेनो और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। बस उसके बाद आप इसको मिक्स कर लें और हमारी वाइट सॉस एकदम तैयार है। ये देखिए बहुत ज़्यादा थिक या गाढ़ी नहीं करनी है ये सॉस हमें। ये देखिए इस तरीके से इस कंसिस्टेंसी की होनी चाहिए। अगर आपको लगे हल्की सी गुठलियाँ पड़ गई हैं तो आप इसको विस्क कर लें और देखिए ये एकदम स्मूथ और क्रीमी हो जाएगी। बस अब इसको साइड में रख लें। चलते हैं रेड सॉस में। मैंने थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लिया है और इसमें डाले हैं प्याज। प्याज को बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, आपने बस हल्का सा सौते करना है इसको, बस 20 से 30 सेकेंड के लिए। और जैसे ही लगे हल्का सा टेंडर सॉफ्ट हो गया है ये, उसके बाद आप इसमें अपने ब्रोकली के पीसेस डाल दीजिए। मैं कच्ची ब्रोकली यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास बॉइल्ड हो वेजिटेबल्स तो आप सब वेजिटेबल्स बॉईल करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें थोड़े से स्वीट कॉर्न डाले हैं, थोड़ी सी बेल पेपर्स डाली हैं यानी कि हरी, पीली और लाल शिमला मिर्च। फिर जाएगा थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़े से मिक्स्ड हर्ब्स या फिर ऑरिगेनो। जी हाँ, उसके बाद आप इसको थोड़ी देर और मिक्स कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि सब्जियां कच्ची आपने डाली हैं तो इसको एक मिनट के लिए ढक्कन लगा के पका लीजिए। और उसके बाद जो हमने टमाटर की प्यूरी बना के तैयार की थी वो आप इसमें मिक्स कर लेंगे। और बस उसके बाद एक मिनट आप इसको अच्छे से बबल्स आने दें इसके ऊपर। और जैसे ही इसमें बबल्स आने लग जाएं तो आप इसमें केचप डालेंगे, दो चम्मच टोमेटो केचप, और इसको थोड़ी देर के लिए और पकने देंगे। बस एक से दो मिनट और हम इसको पकने देंगे। और फिर कम आंच पे करके और अपनी जो वाइट सॉस हमने तैयार की थी वो हम इसमें मिला देंगे। इस समय पे याद रहे कि जो आंच है वो कम होनी चाहिए, फ्लेम कम पे होनी चाहिए। बस उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है pasta जो मैंने बॉईल करके रखा हुआ था, और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब आप इसमें दोस्तों pasta डालेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि pasta तो ऊपर अलग-अलग है और नीचे सॉस अलग है। तो अब हम इसको थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख देंगे और बस एक से दो मिनट बाद आप जैसे ही ढक्कन उठाएंगे तो ये pasta अच्छे से सॉस में इनकॉर्पोरेट हो चुका होगा। दोस्तों नमक का ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने सॉसेज में नमक डाल दिया था, pasta में बॉईल होते हुए भी थोड़ा सा नमक डाला था, तो जितना सॉस में और pasta में एडजस्ट करना हो वो नमक आप अब एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए हमारा pasta बनके एकदम तैयार है। बहुत ही tasty pasta बना है। थोड़ा सा pasta मैंने निकाला है एक डिश में और उसके ऊपर मैं थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ और उसके बाद थोड़े से मिक्स्ड हर्ब्स डालें, थोड़े से चिली फ्लेक्स डालें और इसको अवन में बेक होने के लिए रख दें पाँच से सात मिनट के लिए। ये देखिए कितना टेस्टी बेक्ड pasta बनके तैयार है दोस्तों। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और हाँ, आपको अच्छा लगा हो अगर तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक like देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care.